मुझे बताया गया है और जो मैं थोड़ी बहुत जानकारी भी ली है अभी तक में फाउंडेशन और सरकार के द्वारा लगभग 30,000 योगों को सोरोजगार रोजगार से जोड़ा गया है मुझे याद है कि सरकार बनने के बाद से कोरोना के वैस्विक महमारी जिसको साइध हम कभी भूला नहीं पाएंगे उस दोरान में भी फाउंडेशन के तरफ से प्रोजेक्ट बिल्डिंग के अंदर लगभग 500 बच्चियों को नर्सिंग का निक्ति पत्र दिया गया था और आज और वो भी निक्ति पत्र हमी ने वित्रन किया और साज्योग से आज ये स्वभाग पुरह हमें प्राप्त हो रहा है उसमें ये कारिकरम हमारे प्रोजेक्ट बिल्डिंग में आज जित था और आज प्रजा फाउंडेशन के इस प्रांगन में पुना पांच सो बच्चों को नर्सिंग में निक्ति पत्र वित्रन का कारिकरम भी आज जित था जार्खन परदेश देश के अत्यंत पिछडे राजयों में से एक राज और इस राज में अस्य परतिसत लोग ग्रामिन शेत्रों में वास करते हैं जिविका के लिए कई चुनतिया इस राज के हमारे लोगों के साथ जुड़ा हुआ है गरीबी भी बहुत बड़े पैमाने पर इस राज में है जब हमने इस राज का बालडोर संभाला उसी समय से हमारी ये सोच रही है कि इस राज के हर एक घर के आर्थिक अमगनी में कैसे बढ़ोतरी हो इसका रास्ता निकाला जाए कोरोना के वेस्पिक महामारी में लाखों लोगों का इस राज से दुसरे राजियों में रोजगार की तलास के लिए जाना किसी को ये अंदाजा भी नहीं था कि पंद्रा लाख से भी अधिक राज के लोग बाहर रोजगार के तलास में जाते हैं वैसे अलग-अलग राजियों में जाना मना ही नहीं है अच्छी आमदनी के लिए अच्छे काम के लिए अलग-अलग राजियों में आना जाना बंध हो जाए तो आपकी और पूरे देश का पूरे राज का हर चीज रुक्सा जाएगा कहा जाए कि इन पैरों के चल्ले से ही अर्थ विवस्था की पहिये भी घुमते हैं इसलिए मुझे लगता है कि भगवार ने इस्वर ने हमें दो पैर दो हाथ दो कान दो आख नाक मूँ और छोटा सा बुद्धी दिया है जिसका उपयोग हमें हमेशा करना चाहिए अगर हम इसका उपयोग नहीं करते हैं और बेकार बैठे रहते हैं तो मनुष्य मनुष्य के ने जानवर के सरेने में कहा जा सकता है और यही मेरा फोकस रहा है कि ग्रामिन अर्थविवस्था को कैसे गति दिया जाए और हमारे नौजवानों को कौन सा ऐसा हुनर दिया जाए जिससे वो काम करके अपनी आमदनी बढ़ा सके और अपना रुजगार कर सके तो हम लोगों ने अलग-अलग वर्गों में अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग जगों से हमारे यहां आने वाली पीड़ी, हमारे नौजवान, हमारे वर्तमान, बुड़े बुजुर्ग सभी लोगों के लिए क्या कारियोजना होना चाहिए, वो हमने तयार करना शुरू किया और आज इसको लेकर बड़े पैमाने पर जो हमारे सहयोग और इस काम के लिए हम लोगों ने कई सहयोगियों को भी अपने साथ जोड़ा उधारन के तोर पर आज परजया फांडेशन है कि अब ये नर्सिंग का कोर्से सिरफ महिला या लड़किया नहीं करेंगी अब लड़के लोग भी नर्सिंग का कोर्स कर सकते हैं ये सरकार का सोच है इसमें कोई बंदिस नहीं है लड़के भी कर सकते हैं और ये बहुत जल्द हम अब इसको सुरू करेंगे कि लड़कों में भी नर्सिंग के छेतर में आगे बढ़ने का उनलों को मौका मिले चुकि मैं देखता हूँ आपको मालूम होना चाहिए भारत में पहला ये राज है जहां आज आईस राज के मरीजों को बहतर सुईदा उपलब कराने के लिए अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले